दोस्तो नमस्कार ये है सेवाग्राम आस्रम और ये है आस्रम परिसर का मुख्यव मार्ग और ये है गेट और गेट के सामने एक बोर्ड लगा पड़ा है मैं इसे दिखाना चाहूँगा इसमें लिखा है महात्मा गांधी के आस्रम में आप सभी का हर्दिक स्वागत है 30 अप्रेल 1936 को बापू सरप्रथम सेवाग्राम पधारे दोस्तो आप इस भूमी के महत्व को समझ सकते हैं जहां गांधी जी ने अपनी जीवन का एक बहुमूले समय दिया था दोस्तो आप बापू के सेवाग्राम आस्रम के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में सुरू से अन तक मेरे साथ बने रही है दोस्तो इसी कुटिया में बापू निवास करते थे यह है महात्मा गांधी जी का दफ्तर दोस्तो दफ्तर के बगल में एक बोड लगा है जिसमें आस्रम वरत के बारे में बताया गया है साथ ही यहाँ पर उस समय के कुछ जरूरी उपकरण भी रखे गए है दोस्तो बापू कुटि के बगल में ही बा कुटि है इस कुटि में बा निवास करती थी दोस्तों सामने जो आप सभी को यह कुटिया नजर आ रही है यह है आखरी निवास दोस्तों इसे आखरी निवास इसलिए कहा जाता है क्योंकि 25 अगर्स 1946 को बापू इसी मकान से दिल्ली गए और फिर उन्होंने दिल्ली में आखरी सांस दी दोस्तों यह बापू के वजन करने का तराजू है जो आद भी बिल्कुश रक्षित है दोस्तों आखरी निवास इस्थान के पीछे वाले हिस्से में जल संजय के लिए एक विधिवी बताई गई है दोस्तों यह जगह बापू की सूर्य इस्थान की जगह है बापू मालीस के बाद धुप्च किस्सा है तो इसी इस्थान पर बैठते थे दोस्तो परुचुरे जी संस्कृत के ग्याता थे उन्हें कोड हो गया था तो महात्मा गाधी जी ने उनकी इस स्थान पर सेवा की थी इसी स्थान को परुचुरे कुटी के नाम से जाना जाता है दोस्तो आस्रम में इस तरीके से आपको जेवित खेती जगह-जगह पर देखने को मिल जाएगी दोस्तो ये है आदी निवास आदी निवास के आसपास आपको परियाटुकों की भीड नजर आ जाएगी क्योंकि ये परियस मार्क के पास पड़ता है और सबसे पहली कुटी है इसलिए यहाँ पे अक्सर लोग नजर आ जाते हैं ये है प्रातना भूमी बापू यहीं पर प्रातना करते थे और आज भी लोग निरंतर सुबै और साम में प्रातनाय करते हैं प्रातना सभा में कोई भी व्यक्ति आकर प्रातना कर सकता है इस स्थान पर जूते और चपल पहन कर प्रवेस वरजीत है इस चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए दोस्तों सामने बा कुटी है और उसके जो बीच में कुटी दिख रही है वो आखरी निमास है और वो जो पीण के पीछे जगे दिख रही है वो है बापुग कुटी दोस्तों इस वरक्षकारोपन कस्तुर्वा गांधी बा ने दो आठ उननीस वबैालिस को किया था दोस्तों यहां पर हर्याली बहुत है यहां पर आपको हर्याली और सांती का संगम देखने को मिल जाएगा दोस्तों यह व्रच्छा रूपड संत विनुवा भावेजी ने भूदान आंदोलन के समय किया था दोस्तों सामने यह जो कुटी दिख रही है यह है बाप बापू की रसोई इस टेबल पर भोजन रखकर बापू और बाप सब लोगों को परुसा करते थे और इसी स्थान पर सब के साथ मिलकर भोजन ग्रहण करते थे गांदी जी का प्रसम निवास इस्थान वस्वाराज पढ़दर सिन्ग दोसों यह है आदी निवासिस्तान इसलिए कहा जाता है सबसे पहले 30 अपरेल 1936 को बापू जब सेगाउं सेवा ग्राम आये थे तब यहां अमरूत का बकीजा और कुवा था उनके लिए पास में बास की चटाई की जूपड़ी और अस्थाई पाखाना बनाये गया था पनी काई। आम करने का आद़ खाई लॉप खाई जब झुटचरे यहां जदर बास की तो दोस्तों यहां के अनुसार आदर्स गाउं के कुछ सिद्दान्त हैं जो यहां पर लिखे गए हैं सेवा ग्राम आसरम के गोसाला परिसर में अब हम सभी चलते हैं और वहां पर किस प्रकार गोसाला पालन के साथ में खेती की जाती है इसको भी यहां पर देखा जा सकता है दोस्तों यहां पर ग्राम उद्योक्स पर अधारित बहुत सारी दुकाने हैं जहां पर आपको खादी से समंदित बहुत सारी चीज़े मिल जाएंगी यहां पर खादी वस्त्र बहुताय मात्रा में मिलता है साथ ही आपको यहाँ पर बापू द्वारा लिखित और बापू पर लिखित बहुत सारी किताबे भी मिल जाएंगी जिनको आप यहाँ से खरी सकते हैं दोस्तो कपास से कपड़ा कारिसला यहाँ पर कताई, बुनाई और सिलाई यहाँ पर सभी कुछ सिखाए जाता है दोस्तो यह रहा सेवाग्राम आस्रम का प्रमुख गेट, यहाँ से हम प्रिवेश करते हैं दोस्तो सेवाग्राम आस्रम घुमने के बाद हम अब चलना हैं नई तालिम परिसर में लेकिन नई तालिम परिसर में वीडियो बनाना मना है इसलिए मैं आपको उधर की बहुत सारी चीज़े नहीं दिखा सकता दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है वो तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें